Welcome back to the channel guys. आज हम लोग बात करेंगे हमारे प्यारे पड़ोसी pakistan को लेके। जैसे कि हम लोग को पता है कि हम लोग का पड़ोसी का one of the most famous या फिर one of the most common game है कि भाई हर किसी के पास जाओ और पैसा मांगो। आज के डेट में pakistan फिर से वही काम करने में जुट गए। कल ही मैंने एक वीडियो बना था जिसमें मैंने आपको कहा था कोई शायद सोर्सेज से ऐसे भी पता चला था कि pakistan हो सकता है कि बांग्लादेश में इन्वेस्ट करे, मगर अभी जो हालात है pakistan को अपने लिए पैसा ज़रूरत है और इसके लिए ही pakistan डिफरेंट डोर में जाकर नॉक कर रहा है कि भैया हम लोग को थोड़ा सा हेल्प कर दो, कुछ लोन प्रोवाइड कर दो। आज के डेट में pakistan ने अपने तरफ से फिर से IMF के पास, फिर एशियन डेवलपमेंट बैंक के पास, एशियन इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट बैंक के पास और इस्लामिक ट्रेड फाइनेंस कॉर्पोरेशन में जाके भी नॉक किया है कि भैया हो सकता है तो कुछ लोन प्रोवाइड कर दो, आगे जाके ये आप लोगों का हम लोगों के लिए बहुत काम आ जाएगा। तो ये सब सुन के आप कह ही सकते हैं कि भैया pakistan का पिगी बैंक क्या हुआ जिसमें pakistan हर टाइम जाता है और वहाँ से पैसा निकालता है, क्या pakistan ने उसको भी अप्रोच किया था? नो डाउट pakistan ने सबसे पहले तो China को ही अप्रोच किया था। नो डाउट pakistan ने China को भी अप्रोच किया था, मगर China ने उस टाइम pakistan को ऐसे ही घुमा दिया। आज के डेट में China pakistan को अप्रोच कर रहे हैं कि भैया जो ईएमआई है, आपने जो पैसा लेके रखे है उसका जो ईएमआई देना होता है वो पैसा आप जल्दी से दे दीजिए। On the other side pakistan बोल रहे हैं कि वो सब तो हम लोग दे ही देंगे, वो तो कोई बड़ा बात नहीं, छोटा सा अमाउंट है, आप एक काम कीजिए हम लोग को फिर से 1.4 बिलियन डॉलर एक लोन दे दीजिए। ये सुन के China जो है वो भी परेशान हो गया कि भैया आप पुराना पैसा नहीं दे पा रहे, जितना पैसा हम लोग आपको दिए है, अगर टोटल pakistan का जीडीपी देखे तब भी हम लोग उससे भी कम पड़, पड़ जा रहे हैं। ऑन the other side आप फिर से पैसा मांग रहे हैं, ऐसा कैसे हो सकता है, ये तो होना नहीं चाहिए, आप लोग कुछ कीजिए। pakistan बोला हाँ हाँ ठीक है हम लोग देख रहे हैं। जब पिगी बैंक अपने तरफ से कोई पॉजिटिव आंसर नहीं दे रहा है या फिर पिगी बैंक सोच रहा है कि भाई हम लोग क्या करें, pakistan पे फिर से इन्वेस्ट करें या नहीं करें। मेनली अगर देखा जाए China जो pakistan में इतना ज़्यादा इन्वेस्टमेंट कर रहे थे उसके दो मेजर कारण है। एक है pakistan में जो रिसोर्सेस है वो रिसोर्सेस को यूज़ करना, दूसरा है कि pakistan को आगे जाके इंडिया के अगेंस्ट में यूज़ करना। मगर अभी इंडिया के साथ जो China का रिलेशन है थोड़ा बहुत मतलब सुधरा है, ऐसा नहीं मैं कहूँगा कि पाकि-, China जो है वो कम्प्लीटली सुधर जाएगा, ऑन the other side थोड़ा बहुत सुधरा है, इसलिए पा-, फिर से China जो है pakistan में इन्वेस्ट करने से पहले एक बार सोचेगा कि भाई ये जो है ये तो हम लोग के अगेंस्ट में, इंडिया के अगेंस्ट में अगर हम लोग इसको यूज़ करना चाहिए तो अभी तो ये कोई चांसेस नहीं है 4-5 साल तक, अभी हम लोग इसको फिर से पैसा देंगे और ये लोग तो ऐसे ही पैसा लुटा देगा, उल्टा ये ईएमआई नहीं दे रहा है, तो पैसा हम लोग इसको क्यों दें? एग्जैक्टली क्या क्वेश्चन है, क्यों मतलब क्यों हम लोग इन लोगों को पैसा दें? तो जो भी है ये कम्प्लीटली ये China का स्टैंड है। ऑन द अदर साइड अगर देखा जाए इस वीक जो pakistan के फाइनेंस मिनिस्टर है औरंगजेब, वो काफ़ी बिजी रहे। वो अपना वाशिंगटन डीसी विजिट में थे क्योंकि इस वीक में ऑलरेडी मीटिंग चल रहा है, IMF का मीटिंग था, वर्ल्ड बैंक का मीटिंग था। IMF में जैसे हम लोगों को कुछ दिन पहले ही पता चला अपने तरफ से सेवन बिलियन डॉलर का एक लोन pakistan को अलाउ किया था, जिस 1.1 बिलियन डॉलर pakistan को अभी मिल गया है।
और उसका ही हिसाब मांगने के लिए या फिर उसका हिसाब देने के लिए और जो pakistan के फाइनेंस मिनिस्टर है वो गए थे, वो अपने तरफ से दिखाया कि भाई हम आप लोग जो पैसा दिए वो लेके हम लोग एग्जैक्टली pakistan में क्या क्या काम किए उसका सारा हिसाब जो है वो अपने तरफ से सबमिट किया। अब pakistan के जो फाइनेंस मिनिस्टर है वो जब वाशिंगटन डीसी गए हैं तो वो सोचा कि भैया हम लोग तो आए हैं यहाँ हिसाब देने के लिए, ऑन द अदर साइड हाथों हाथ एक और काम कर लेते हैं क्योंकि फिर से आना पड़ेगा तो फिर से खर्चा हो जाएगा, और भी किसी से मिल लेता हूँ, अगर लोन मिल जाता है तो बहुत ही अच्छा है। तो उन्होंने अपने तरफ से डिफरेंट कंट्री को अप्रोच किया। फॉर एग्जाम्पल अगर हम लोग उन लोगों का आइटिनरी देखें तो हम लोग उनका डिफरेंट मीटिंग देख सकते हैं, जिसमें सऊदी अरबिया के finance minister, Turkish finance minister, Emirates finance minister, China vice minister of finance और ब्रिटिश मिनिस्टर ऑफ डेवलपमेंट के साथ भी उनका मीटिंग हुआ। आगे जाके उनका एक ही कहना था कि भाई हम लोग को कुछ लोन प्रोवाइड कर दो। डिफरेंट जो मिनिस्टर्स है वो लोग अपने आप में बात किया, सबको पता है कब एग्जैक्टली pakistan का क्या बैकग्राउंड है या pakistan में क्या चल रहा है। तो वो लोग अपनी तरफ से बोल दिया कि हाँ भैया हम लोग सोचते हैं, थोड़ा टाइम दो, आगे जाके हम लोग सोचते हैं, फिर आगे आपको बताते हैं कि क्या करना है या फिर क्या हो सकता है। इसके अलावा भी pakistan के जो फाइनेंस मिनिस्टर है वो अपने तरफ से डिफरेंट जो इंस्टीट्यूशन है उन लोगों के जो हेड है या फिर उन लोगों के जो रिप्रेजेंटेटिव है उन लोगों के साथ भी मिले। For example Islamic bank, Dubai Islamic bank, the मैक्वेट और जेपी मॉर्गन। और अगर देखा जाए तो हो सकता है कि इस सब से अलावा भी और भी बहुत सारे जो मिला है वो हो सकता है कि वो पब्लिक नहीं हुआ। तो नो डाउट ये डिपेंड करता है pakistan के फाइनेंस मिनिस्टर के ऊपर। अगर देखा जाए उन्होंने अपने तरफ से जितना हो सके उतना जगह ही नॉक किया कि भाई कुछ लोन मिल जाए pakistan के लिए। आगे अपने तरफ से इस्लामिक ट्रेड फाइनेंस कॉरपोरेशन ने एग्री किया है कि pakistan को तीन बिलियन डॉलर का लोन देना के लिए, और वो भी तीन साल में, जिसमें से 296 मिलियन डॉलर जो है वो अभी प्रोवाइड किया जाएगा, बाकी जो है वो रिमेनिंग धीरे-धीरे प्रोवाइड किया जाएगा pakistan को। On the other side Asian Development Bank ने भी अपने तरफ से एग्री किया है 500 मिलियन डॉलर का एक लोन के लिए, मगर उसमें एक टर्म्स एंड कंडीशन है। टर्म्स एंड कंडीशन यही है कि ये जो पैसा है आगे जाके ये pakistan का जो एनवायरमेंटल चेंज हो रहा है उस पर खर्चा किया जाए। तो जब ये स्कीम काम कर गया, pakistan ने अपने तरफ से ये जो एनवायरमेंटल स्कीम है ये IMF के ऊपर भी चलाया, और IMF ने ऑलरेडी pakistan को बस कुछ ही दिन पहले सेवन बिलियन डॉलर ग्रांट किया है, जिसका एक डॉलर ऑलरेडी pakistan को मिल गया है। और अभी pakistan चाहता है कि IMF ब्राजीलियन और सस्टेनेबिलिटी जो ट्रस्ट है वो एक और बिलियन लोन दे pakistan को। तो नो डाउट pakistan के जो फाइनेंस मिनिस्टर है वो अपने तरफ से बहुत ही मेहनत कर रहे हैं। अगर देखा जाए पूरा जो वीक था वो अपने तरफ से डिफरेंट ऑर्गेनाइजेशन के साथ मीटिंग किया है, साथ ही साथ हर कोई डोर में वो नॉक कर रहा है। एक डोर अगर बंद हो जा रहा है तो थैंक यू बोल के वो दूसरा डोर में जा रहा है। और एंड ऑफ द डे अगर देखा जाए वो अपने तरफ से कुछ पैसा जो है एग्जैक्टली लोन जो है pakistan के लिए वो अपने तरफ से मैनेज कर लिया है। ऑन द अदर साइड अगर देखा जाए, हम लोग बचपन में एक, एक स्टोरी पढ़े थे जिसमें एक रॉबर्ट ब्रूस का स्टोरी होता है स्पाइडर के साथ। अगर आपको पता है तो कमेंट कीजिए। एग्जैक्टली वही सेम फॉर्मूला pakistan के फाइनेंस मिनिस्टर यूज किए हैं और उन्होंने अपने तरफ से एंड में कुछ ना कुछ अमाउंट जो है वो निकाल लिया है pakistan के लिए। मगर एक क्वेश्चन अराइज होता है कि जो पैसा pakistan के पास अभी मिलने वाला है या फिर जो पैसा अप्रूव हुआ है, क्या वो पैसा pakistan अपना क्लाइमेट रिलेटेड जो प्रॉब्लम है उसमें खर्चा करेगा या फिर वो दूसरा दूसरे अमाउंट में चला जाएगा? क्योंकि हम लोग को पता है ऑलरेडी pakistan के ऊपर बहुत सारे कंट्रीज बैठे हैं कि भाई हम लोग का जो पैसा है वो पैसा हम लोग को वापस दो। फॉर एग्जाम्पल अगर हम लोग China को देख ले, China भी अपना पैसा मांग रहा है, उल्टा pakistan उससे फिर से लोन मांग रहा है। इसके अलावा भी अगर हम लोग देखें Islamic Development Bank, Commercial Bank, Saudi Arabia, UAE, ये लोग अपने तरफ से अपना जो लोन दिया प्रोवाइड किया है उसका जो ईएमआई है ये pakistan से बहुत दिन से मांग रहे हैं। On the other side Pakistan जो है, pakistan फिर से नया लोन मांग रहा है। तो जो भी होगा आगे आपको पता चल जाएगा। और ये जो स्टोरी है ये कुछ नया नहीं है, ये हम लोग बरसों से देखते आ रहे हैं और pakistan में यही चलता है। On the other side Pakistan में जो पैसा आता है रिगार्डिंग क्लाइमेट चेंज, रिगार्डिंग जो प्रॉब्लम pakistan का मेजर प्रॉब्लम है जो हाईलाइट करके पैसा pakistan में आता है, क्या एग्जैक्टली वो जो पैसा है आपको क्या लगता है वो पैसा एग्जैक्ट वो प्रॉब्लम रिजॉल्व करने में खर्चा किया जाता है या फिर नहीं? कमेंट कीजिए, कमेंट करने से मुझे पता चलता है कि एग्जैक्टली आप क्या सोच क्या है। होपफुली ये वीडियो आपको इंटरेस्टिंग लगा। अगर आपको ये वीडियो इंटरेस्टिंग लगा तो आप मेरा YouTube channel that is Atanu Paul A T A N U space P L में जाकर सब्सक्राइब कर सकते हैं। बहुत सारे इंटरेस्टिंग वीडियोस हमको मिलने वाला है। जो वीडियो आपको सबसे अच्छा लगता है मैं आपको रिक्वेस्ट करूंगा आपके लाइफ के जो स्पेशल पर्सन है उनके साथ ये वीडियो शेयर कीजिए, क्योंकि इससे क्या होता है आपका जो टेस्ट है उन तक पहुंचता है कि आपको क्या देखना अच्छा लगता है। ऑन द अदर साइड हम लोग जैसे जो क्रिएटर है, हम लोग का जो रोजी रोटी है वो भी चलता रहता है। तो ये वीडियो देखने के लिए बहुत सारा धन्यवाद। और जब भी चैनल को सब्सक्राइब कर रहे हैं जो बेल आइकन है वो क्लिक कर दीजिएगा, वीडियो डिफरेंट टाइम में आता है, आपके पास तुरंत नोटिफिकेशन पहुंच जाएगा। और नेक्स्ट वीडियो लेके मैं फिर से हाजिर हो जाऊंगा। Thank you.